Good morning friends, welcome to qquiz channel. आज है 1 july 2020, नया दिन और नई एनर्जी के साथ आज के करंट अफेयर को हम देखेंगे। जो भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर बनेंगे सभी को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ उनसे बनने वाले इम्पोर्टेंट फैक्ट को भी देखेंगे। फ्रेंड्स, यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी जाएगी, तो वहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए फिर बढ़ते हैं आज के करंट अफेयर की ओर। क्या है आज के करंट अफेयर का फर्स्ट क्वेश्चन, देखते हैं। तो हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया गया, यानी नेशनल स्टैटिस्टिक डे कब मनाया गया? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 29 जून। तो 29 जून को मनाया जाता है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। तो ये मनाया किस लिए जाता है? तो जो भारत के जनक यानी फादर कहलाते थे इंडियन स्टैटिस्टिक्स के, तो उनके जन्मदिन के उपलक्ष्य पर ये डे मनाया जाता है। उनका जन्म हुआ था 29 जून 1893 में। इसी के उपलक्ष्य पर जो सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। जो फादर ऑफ इंडियन स्टैटिस्टिक्स हैं पीसी महालो महालोनोवियस जी, तो इनके अवसर पर ये डे मनाया जाता है। ठीक है, अब जो इम्पोर्टेंट डे हैं उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि आज नया डे है, नया मंथ का, तो जो पुराना मंथ था उसके जितने भी इम्पोर्टेंट डे थे उनको एक बार अपन डिस्कस कर लेते हैं। तो 1 जून को मनाया गया था विश्व दुग्ध दिवस, जिसकी थीम रखी गई थी विश्व दुग्ध दिवस की 20वीं वर्षगांठ। 1 जून को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय बाल रक्षा दिवस। 1 जून को ही मनाया गया था माता पिता दिवस। 2 जून को तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस। 3 जून को विश्व साइकिल दिवस। 4 जून को दुनिया भर में हिंसा का शिकार हुए मासूम बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। और 5 जून को मनाया गया था विश्व पर्यावरण दिवस, जिसकी थीम रखी गई थी जैव विविधता। 6 जून को रूसी भाषा दिवस। 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस। 8 जून को विश्व महासागरीय दिवस। 9 जून को विश्व प्रत्यानयन दिवस, जिसकी थीम रखी गई थी एक्रीडेशन इम्प्रूविंग फूड सेफ्टी। 12 जून को बाल मजदूरी के खिलाफ विश्व दिवस, जिसकी थीम थी COVID nineteen protect children from child labour now more than ever. 13 जून को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म यानी रंगहीनता जागरूकता दिवस, जिसकी थीम थी मेड टू शाइन। 14 जून को विश्व रक्तदान दिवस।
पंद्रह जून को विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार रोकथाम जागरूक दिवस, थीम रखी गई थी लिफ्टिंग अप वॉइस। पंद्रह जून को ग्लोबल विंड डे, जिसकी थीम थी सेव ब्लड सेव लाइफ्स। सोलह जून को पारिवारिक प्रेषण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, जिसकी थीम थी building resilience in times of crisis crisis. सत्रह जून को रखा गया था world day to combat desertification and drought दिवस, जिसकी थीम थी food feed fibre the links between consumption and land. अठारह जून को सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे, बीस जून को विश्व शरणार्थी दिवस, इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस, जिसकी थीम थी yoga for health yoga at home. तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस और उनतीस जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। तो ये थे इम्पोर्टेंट डे जून माह के, जिसको आप रिवाइज कर सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं अपन आज के करंट अफेयर के नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में आनंदीबेन पटेल को किस राज्य का राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार दिया गया? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश। तो अभी मध्य प्रदेश के जो राज्यपाल थे लालजी टंडन, तो उनका स्वास्थ्य सही नहीं होने के कारण अभी तो उनके उनके स्थान पर अभी आनंदीबेन पटेल हैं, उनको अभी अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। जो लालजी टंडन है उनका इलाज लखनऊ में चल रहा है अभी, इसी के कारण। अब यहाँ पर मध्य प्रदेश की बात आई है तो इसको भी देख लेते हैं। तो मध्य जे आप देख पा रहे हैं, मध्य प्रदेश के बारे में जानते हैं। तो मध्य प्रदेश की स्थापना की गई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में, और जिसकी राजधानी है वो है भोपाल, और जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं वो हैं शिवराज सिंह चौहान जी, जैसे कि देख पाएंगे। और गवर्नर हैं लालजी टंडन, और जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो हैं अजय कुमार मित्तल। यहाँ से लोकसभा सीटें उनतीस हो जाती हैं, राज्यसभा सीटें ग्यारह और विधानसभा सीटें दो सौ तीस। ठीक है फ्रेंड, अब ये हैं शिवराज सिंह चौहान जी जो मुख्यमंत्री हैं, और ये हैं लालजी टंडन जो गवर्नर थे, पर अभी इनकी जगह अतिरिक्त प्रभार पर आनंदीबेन पटेल जी को सौंपा गया है कार्यभार। और ये हैं अजय कुमार मित्तल जी जो मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इतना आप याद रखिएगा मध्य प्रदेश से रिलेटेड। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में किस देश ने दो हज़ार तेईस तक पहले पर्यटक को स्पेस वॉक पर ले जाने की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर बी, रूस। तो रूस अभी जो है पर्यटकों को स्पेस वॉक पर ले जाएगा, तो ये याद रख सकते हैं, स्पेस वॉक कराया जाता है। तो जो रूस की एनर्जी स्पेस कॉरपोरेशन है कंपनी है वो अमेरिका के साथ एक टाई अप कर रही है, तो उसी के तहत अभी पर्यटकों को स्पेस वॉक ले जाया जाएगा, वो भी दो हज़ार तेईस में। अब यहाँ पर रूस की बात करें तो रूस के बारे में देख लेते हैं।
तो ये यूरोप और एशिया महाद्वीप में स्थित कंट्री है। इसकी राजधानी हो जाती है मास्को और जो यहाँ की करेंसी है वो है रूबल और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं व्लादिमीर पुतिन। यहाँ पर यूराल पर्वत है जो एशिया को यूरोप से अलग करता है और जो यहाँ की संसद है रूस की, उसका नाम है ड्यूमा। यहाँ पर एक और क्वेश्चन बनता है, यहाँ पर एक बेकाल झील है, तो ये भी याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड, चलिए अब इसको मैप में देखते हैं कहाँ पर ये है रूस, देख पा रहे हैं चाइना के ऊपर। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में किस भारतीय एम्पायर को आईसीसी की एलिट पैनल में शामिल किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B Nitin Menon. तो नितिन मेनन जी को बनाया गया है अभी आईसीसी के एलिट पैनल में शामिल कर लिया गया है, मतलब जो नितिन मेनन जी थे। ठीक है फ्रेंड, अब यहाँ पर बात आई है आईसीसी की, तो इसके बारे में भी जानते हैं। आइए, आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिलिंग, तो इसकी स्थापना की गई थी 15 जून 1909 में। इसका हेडक्वार्टर हो जाता है दुबई, जो संयुक्त अरब अमीरात में है। और जो इसके सीईओ हैं वो है मनु सोहानी और जो अध्यक्ष हैं वो हैं शशांक मनोहर, दोनों ही भारतीय मूल के हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में जी ट्वेंटी शिक्षा मंत्रियों की विशेष वर्चुअल बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो इसके जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए सऊदी अरब। तो अभी जी ट्वेंटी की शिक्षा मंत्रियों की एक वर्चुअल बैठक हुई थी, तो जिसमें अध्यक्षता की है सऊदी अरब ने। और इसमें भारत की तरफ से किसने नेतृत्व किया? तो इसमें भारत की तरफ से एचआरडी मिनिस्टर हैं रमेश पोखरियाल निशंक, तो उन्होंने इसमें शामिल हुआ और उसकी भारत की तरफ से अध्यक्षता की। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पर सऊदी अरब की बात आई है तो वो भी जान लेते हैं। तो सऊदी अरब की राजधानी है रियाद और यहाँ की करेंसी है सऊदी रियाल। और जो यहाँ के प्रधानमंत्री हैं वो हैं शाह सलमान, यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन? हाल ही में माइकल मार्टिन किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आयरलैंड। तो आयरलैंड के अभी नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं माइकल मार्टिन जी। तो अभी इन्हें चुना गया है। और जो माइकल मार्टिन जी हैं ये आयरलैंड में जो संसद है वहाँ पर 160 वोटों में से तिरानबे सीटों में इन्होंने वोट हासिल की है और उसी के साथ वहाँ के प्रधानमंत्री बन चुके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पर आयरलैंड की बात आई तो वो भी जान लेते हैं। तो आयरलैंड यूरोप महाद्वीप में स्थित है और इसकी राजधानी है डबलिन और यहाँ की करेंसी हो जाती है यूरो। और जो राष्ट्रपति हैं वो है माइकल डी हिगिंस और प्रधानमंत्री अभी देख सकते हैं बने हैं माइकल मार्टिन जी। आइए इसे मैप में देख लेते हैं कहाँ पर है आयरलैंड।
इंडिया से यदि आप ईस्ट साइड जाएंगे तो आप देख पाएंगे, वेस्ट साइड जाएंगे तो देख पाएंगे ये है यूरोप। यूरोप में आपको दिख जाएगा यूनाइटेड किंगडम के पास आयरलैंड। ये देखिए, ये है आयरलैंड और जिसकी राजधानी हो जाती है डबलिन। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में ड्रोन से टिड्डियों को नियंत्रण करने वाला पहला देश कौन बना है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी भारत। अपना प्यारा देश भारत अभी ड्रोन से टिड्डियों को नियंत्रण करने वाला दुनिया का पहला देश बन चुका है। अभी क्या है, ये जो टिड्डियां हैं पाकिस्तान से आई हैं इस साइड, तो पहले क्या होता था, ये जब लॉकडाउन नहीं था तो स्प्रे वगैरह कर दिया जाता था, लेकिन अभी लॉकडाउन के कारण स्प्रे वगैरह नहीं होने के कारण ये टिड्डियाँ भारत के बहुत ही अंदर आ चुकी हैं। तो इसी के तहत अब इंडिया ने इसे ड्रोन से नियंत्रण करने के लिए ये चालू किया है ये अभियान। ठीक है फ्रेंड्स, ये याद रखिएगा। चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने किल कोरोना अभियान शुरू किया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है मध्य प्रदेश सरकार, यानी ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड्स इसमें दोनों में है ऑप्शन, ऑप्शन एक साथ हो गए हैं तो इसको ध्यान रखिएगा। तो मध्य प्रदेश सरकार ने किया है किल कोरोना अभियान। ठीक है, तो अब यहाँ पर मध्य प्रदेश से रिलेटेड कुछ फैक्ट जान लेते हैं। जैसे कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार सेतु योजना और जीवन शक्ति योजना, जीवन अमृत योजना, महिलाओं के द्वारा मास्क बनाना ग्यारह रुपये प्रति दर से और सरकार को बेच सकते हैं। स्टूडेंटों के लिए टॉप पेरेंट ऐप और साथ ही साथ रेडियो ऐप भी लॉन्च किया था। और साथ संकल्प योजना उमरिया ज़िले के जो बुज़ुर्गों को सहायता प्रदान करेंगे, ये पुलिस के द्वारा निकाला गया थी ये योजना। सबको मिलेगा रोजगार, ये भी मध्य प्रदेश सरकार द्वारा। श्रम सिद्धि योजना और पुलिस के लिए करमवीर पुरस्कार की घोषणा करने वाला पहला राज्य। और चरण पादुका योजना और पुनः सीएम संबल योजना, ये भी मध्य प्रदेश सरकार ने चालू की थी। और साथ ही साथ झाबुआ ज़िले से दीदी वाहन सेवा की भी शुरुआत मध्य प्रदेश सरकार ने की थी। और शिशु मृत्यु दर की बात करें तो सबसे ज़्यादा शिशु मृत्यु दर मध्य प्रदेश में है। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये आप इतना याद रखिएगा, मध्य प्रदेश से इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं। चलिए अब बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किसके द्वारा गरीब कल्याण रोजगार अभियान वेब पोर्टल को लॉन्च किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो है Option number A Narendra Tomar. तो नरेंद्र तोमर जी जो अभी वर्तमान में भारत के केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री भी हैं और साथ ही साथ पंचायती राज्य मंत्री भी हैं और इसी के साथ साथ इन्हें कृषि एवं कल्याण मंत्रालय भी सौंपा गया है। तो ये हैं हमारे नरेंद्र सिंह तोमर जी। ठीक है फ्रेंड, जो अभी गरीब कल्याण रोजगार अभियान वेब पोर्टल को लॉन्च किया है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस मंत्रालय द्वारा 28 जून से 12 जुलाई 2020 तक संकल्प पर्व मनाया जा रहा है? तो ये है इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो है, देखते हैं क्या है, ऑप्शन नंबर डी संस्कृति मंत्रालय। तो अभी नरेंद्र मोदी जी के कहने पर जो गवर्नमेंट कैंपस अधिकारी हैं, जो अधिकारी हैं वो अपने कैंपस में पाँच पेड़ लगाएंगे। किसके तहत? संकल्प पर्व के तहत ये लगाएंगे। और ये है जो संस्कृति मंत्रालय के अंतर्गत आता है, इसको मनाने का आदेश दिया गया है। अब बात करें तो जो संस्कृति मंत्रालय के जो अभी मंत्री हैं वो हैं प्रहलाद सिंह पटेल जी, अभी वर्तमान में मंत्री हैं संस्कृति मंत्रालय के। तो हर अधिकारी पांच पेड़ लगाएगा अपने कैंपस में। ठीक है फ्रेंड्स, इसका ये उद्देश्य रहेगा संकल्प पर्व का। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला काई पार्क यानी लाइकेन पार्क स्थापित किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड। तो उत्तराखंड के जो पिथौरागढ़ जिला है वहाँ पर एक गांव है मनुस्यारी गांव, तो वहाँ पर अभी लाइकेन पार्क स्थापित किया जाएगा। जैसे ये देख पा रहे हैं ये है लाइकेन, लाइकन पार्क बनाया जाएगा। लाइकेन क्या है? ये कवक और शैवाल है उसके मिलने से बनते हैं, यानी एल्गी और फंगस के मिलने से बनता है ये। तो इसीलिए अभी इसका ये पार्क बनाया जा रहा है और ये भारत का पहला ऐसा पार्क है, तो ये याद रख सकते हैं जो उत्तराखंड में बनाया जा रहा है। ठीक है फ्रेंड, चलिए बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारतीय नौसेना में एक उन्नत एंटी टॉरपीडो डिकॉय सिस्टम शामिल किया गया है, इसका नाम क्या है? चलिए देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर है मरीच। तो अभी DRDO यानी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के द्वारा स्वदेशी रूप से एक विकसित किया गया है उन्नत एंटी टॉरपीडो डिकॉय सिस्टम, जिसका नाम रखा गया है मरीच। तो इसको भारतीय नौसेना में शामिल कर दिया गया है। इसका काम क्या रहेगा? जो टॉरपीडो है इसका यूज रहता है जो जंगी जहाज रहती है उनके बारे में पता करना और उनकी लोकेशन की सटीक जानकारी देना, ये इसका काम रहता है। ठीक है फ्रेंड, तो अभी इसको DRDO के द्वारा बनाया गया है, तो इसको भी समझ लेते हैं। तो देखते हैं, तो DRDO की स्थापना की गई थी एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन में और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। मिनिस्टर हैं इसके राजनाथ सिंह, जो मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है ये DRDO रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो इसके जो मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी हैं। हेड हैं जी सतीश रेड्डी जी। और इसका एक मोटो अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है जिसका नाम है स्ट्रेंथ ओरिजिन इन साइंस, या संस्कृत में देखें तो बलस्य मूलम विज्ञानम। अब यहाँ पर भारतीय नौसेना की बात आई तो जो उसके अध्यक्ष हैं वो हैं भारतीय नौसेना के अध्यक्ष कौन है, तो यहाँ पर नरवाने जी उसके अध्यक्ष हैं। ठीक है, ये याद रख सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स यहाँ हमारे क्वेश्चन हो जाते हैं समाप्त। तो आपसे जो लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा गया था तो उसका आंसर था बहरीन। तो आप कमेंट्स बॉक्स में इसका आंसर नहीं करते फ्रेंड्स, सभी से रिक्वेस्ट है आप आंसर किया करें, तभी आपको क्वेश्चन याद हो पाएगा। चलिए अब देख लेते हैं आज का क्या क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करना है। तो किस लेखक का उपन्यास legend of Suheldev the king who saved India हाल ही में लॉन्च किया गया? तो इसका आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में करना है और सभी से रिक्वेस्ट है ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका आंसर करें। ठीक है फ्रेंड्स, तो यदि आप हमसे सोशल नेटवर्किंग में जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, साथ ही साथ हमारा Facebook page है उसको लाइक कर सकते हैं और हमारे टेलीग्राम चैनल में भी ज्वाइन हो सकते हैं जिसमें आपको daily current affairs से रिलेटेड पीडीएफ प्रोवाइड की जाएंगी और साथ ही साथ उनसे और भी अदर टॉपिक हैं वो भी आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दी जाएंगे उनके नोट्स। और आप हमसे WhatsApp Group पर जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इसमें आप मैसेज कर सकते हैं, तो आपको हम WhatsApp Group में जोड़ देंगे जिसमें डेली क्विज़ वगैरह होती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और यदि आप सीधे इनसे डायरेक्ट जुड़ना चाहते हैं तो इन सभी की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी, तो वहाँ से आप क्लिक करके डायरेक्ट ज्वाइन हो जाइएगा। तो फ्रेंड्स यदि आपको हमारा कंटेंट और वीडियो पसंद आ रही है तो आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं और लाइक कर सकते हैं और साथ ही साथ शेयर कर सकते हैं और हमारा जो qquiz चैनल है उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो thank you for watching this video.